हेलो दोस्तों, हम हिंदी साहित्य का इतिहास कर रहे थे, उसमें हमारा फर्स्ट टॉपिक था भाषा। आज हम राजभाषा के रूप में हिंदी के बारे में पढ़ेंगे। जिस भाषा में शासक या शासन का कामकाज होता है उसे राजभाषा कहते हैं। जिस भाषा में शासक या शासन का राजकाज होता है उसे क्या कहते हैं? राजभाषा। अशोक के समय में पाली राजभाषा थी। अशोक के समय में कौन सी राजभाषा थी? पाली। मुसलमान बादशाहों के शासनकाल में मोहम्मद गोरी से लेकर अकबर तक हिंदी राजभाषा थी। मोहम्मद गोरी से लेकर अकबर तक क्या थी? राजभाषा हिंदी। अकबर के गृह मंत्री टोडरमल के आदेश से फारसी को राजभाषा का पद मिला। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में तक फारसी को राजभाषा बनाए रखा। ईस्ट इंडिया कंपनी ने कब तक फारसी को राजभाषा बनाए रखा? अठारह सौ तैंतीस तक। लॉर्ड मैकाले के प्रयत्न से अंग्रेजी को भारत की राजभाषा का पद मिला। उर्दू के स्थान पर हिंदी को कचहरियों में स्थान दिलाने के लिए सबसे पहले भारतेंदु ने पत्र लिखा था। पंडित मदन मोहन मालवीय के सतत प्रयत्नों से 1901 ईस्वी में संयुक्त प्रांत की राजभाषा के रूप में हिंदी को उर्दू के साथ समान अधिकार मिला। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक भाग सत्रह तक राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं। भारतीय संविधान में हिंदी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को गोपाल स्वामी अयंगर ने हिंदी को राजभाषा के रूप में प्रस्तुत किया तथा इसी दिन हिंदी को भारत की राजभाषा घोषित कर दिया गया। संविधान की धारा 120 के अनुसार, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, संविधान की धारा 120 के अनुसार संसद में कार्य हिंदी या अंग्रेजी में किया जाएगा। संविधान की धारा 120 के अनुसार यथास्थिति लोकसभा के अध्यक्ष या राज्यसभा का सभापति किसी सदस्य को मातृभाषा से संबोधित करने की अनुमति दे सकता है। अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस इसमें कहा गया है कि भारत संघ की राजभाषा हिंदी तथा राष्ट्रीय लिपि देवनागरी है। अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति को राजभाषा संबंधी सलाह देने के लिए एक आयोग का गठन किया जाएगा, जिसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। सात जून 1955 को प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया, जिसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बाल गंगाधर खेर, अर्थात बीजी खेर। और इसके प्रथम राज्यसभा आयोग का गठन कब किया गया था? सात जून 1955, सात जून 1955। सोलह नवंबर उन्नीस को 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को संसदीय राजभाषा आयोग का गठन किया गया। संसदीय राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया? 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को, जिसके अध्यक्ष गोविंद वल्लभ भाई पंत थे। कौन थे? गोविंद वल्लभ भाई पंत। और राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया था? 7 जून 1955। और इसके अध्यक्ष कौन थे? बाल गंगाधर खेर। संसदीय राजभाषा आयोग का 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन और इसके अध्यक्ष कौन थे? गोविंद वल्लभ भाई पंत। अनुच्छेद 345 इसमें कहा गया है कि प्रत्येक राज्य अनुसूची 8 में वर्णित 22 प्रादेशिक भाषा में से किसी एक को अपने राज्य की राजभाषा बना सकता है। 8 अनुसूची में क्या कहा गया? 22 प्रादेशिक भाषाओं को राज्य किसी को भी राजभाषा बना सकता है। भारत के 9 राज्य मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा की राजभाषा क्या है? हिंदी। दिल्ली एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी राजभाषा क्या है? हिंदी। महाराष्ट्र, गुजरात, महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हिंदी को द्वितीय भाषा का दर्जा प्राप्त है। जम्मू कश्मीर की भाषा कौन सी है? उर्दू। जम्मू कश्मीर की उर्दू, बंगाल की बंगला, केरल की मलयालम, लक्षद्वीप की मलयालम, केरल की मलयालम और लक्षद्वीप की भी मलयालम, गोवा की कोंकणी, असम की असमिया, नागालैंड और मेघालय की कौन सी है? अंग्रेजी, मणिपुर की मणिपुरी, तमिलनाडु की तमिल, आंध्र प्रदेश मद्रास की क्या है? तेलुगु और महाराष्ट्र की मराठी। अनुच्छेद तीन सौ छियालीस, अनुच्छेद तीन सौ छियालीस में क्या कहा गया है? राज्य तथा संघ के मध्य तथा राज्य एवं राज्य के मध्य संचार की भाषा वही होगी जो केंद्र की राजभाषा होगी। कौन सी होगी? जो केंद्र की राजभाषा होगी, लेकिन विशेष परिस्थितियों में अंग्रेजी का प्रयोग किया जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में क्या है? किसी क्षेत्र के द्वारा बोली जाने वाली भाषा को राष्ट्रपति अनुसूची 8 में स्थान दे सकता है। अनुच्छेद 348 उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, संसद और विधेयक के प्रयोग में अंग्रेजी लाई जाती है। अनुच्छेद तीन सौ उनचास भाषा के लिए विशेष अधिनियम है। अनुच्छेद 350 अभ्यादेश अध्यादेश की भाषा हिंदी होगी, लेकिन विशेष परिस्थितियों में अंग्रेजी का प्रयोग किया जाएगा। उन्नीस तीन सौ उनचास में क्या था? विशेष अधिनियम, और उन्नीस सौ तीन सौ पचास में क्या है? विशेष परिस्थितियों में अंग्रेजी का प्रयोग। अनुच्छेद 350 क में क्या है? प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा की शिक्षा को अनिवार्य करना। प्राथमिक स्तर पर क्या है? मातृभाषा की शिक्षा अनिवार्य है। अनुच्छेद 350 ख, किसी अल्पभाषी के लिए राष्ट्रपति कुछ अधिकार या उनके लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति कर सकता है। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार का यह दायित्व होगा कि हिंदी के प्रचार एवं प्रसार के लिए आवश्यक कदम उठाए। प्रथम राजभाषा अधिनियम, प्रथम राजभाषा अधिनियम कब आया था? उन्नीस को। इस अधिनियम में हिंदी को कुछ वर्ष, दस वर्षों के लिए यथारूप बढ़ा दिया गया। अर्थात हिंदी को राजभाषा तथा अंग्रेजी को इसी तरह प्रयोग में लाया जाएगा जिस तरह स्वतंत्र भारत अर्थात उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले प्रयोग में लाया जाता था। राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, ये प्रथम कब था? उन्नीस सौ तिरसठ और राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। इस अधिनियम में प्रावधान किए गए कि हिंदी जिस प्रकार प्रयोग में लाई जा रही थी उसी प्रकार अनंत वर्षों तक प्रयोग में लाई जाएगी तथा अंग्रेजी का प्रयोग यथास्थान रहेगा जब तक संसद कोई कानून नहीं बनाती। इस अधिनियम के तहत संपूर्ण भारत तीन भागों में बांटा गया है। संपूर्ण भारत कितने भागों में बांटा गया है? तीन। वर्ग क, इसके अंतर्गत हिंदी प्रदेशों को रखा गया है। इसके अंतर्गत किसे रखा गया? हिंदी प्रदेशों को। वर्ग ख, इसमें ऐसे प्रदेश शामिल किए गए हैं जहां हिंदी को बोला व समझा जाता है। वर्ग ग, ऐसे राज्य जहां हिंदी को न तो बोला जाता है और न ही समझा जाता है। भाषा से संबंधित अनुसूची, भाषा से संबंधित अनुसूची कौन सी है? आठ। मूल संविधान की अनुसूची आठ से चौदह भाषाओं का उल्लेख था, लेकिन समय समय पर संशोधन प्रक्रिया द्वारा कुछ और भाषाओं को जोड़ा गया, जिसमें इनकी संख्या कितनी हो गई है? बाईस। संशोधन निम्नलिखित है। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ, सिंधी भाषा को जोड़ा गया। इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा सिंधी भाषा को जोड़ा गया। इकहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। इसमें कौन कौन सी को जोड़ा गया? मणिपुरी, कोंकणी और नेपाली। इसे हम कैसे याद रखेंगे? नमक, नमक न से नेपाली, मैं से मणिपुरी और क से कोंकणी। बानवेवा संविधान संशोधन 2003, इसमें कौन कौन सी को जोड़ा गया? बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। इसे हम कैसे याद रखेंगे? बोडो मास से। विश्व हिंदी सम्मेलन संस्थापक राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा द्वारा विश्व सम्मेलन हिंदी सम्मेलन मनाया गया, जो इसका सचिवालय कहाँ है? मॉरिशस। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 10 से 14 जनवरी। विश्व विश्व हिंदी दिवस कब होता है? 10 जनवरी को। 10 से 14 जनवरी उन्नीस सौ पिचहत्तर को। इसका स्थान क्या था? नागपुर। पहला काम हुआ इंडिया में नागपुर में, 10 से 14 जनवरी उन्नीस सौ पिचहत्तर।
दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन अट्ठाईस से तीस अगस्त उन्नीस सौ छिहत्तर पोर्ट लुई मॉरिशस। तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन अट्ठाईस से तीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी नई दिल्ली। पहला और तीसरा कहाँ हुआ? इंडिया में। पहला हुआ नागपुर में, दूसरा नई दिल्ली में। चतुर्थ विश्व हिंदी सम्मेलन दो से चार दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे पोर्ट लुई मॉरिशस में। पंचम विश्व हिंदी सम्मेलन चार से आठ अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे टोबैगो में। छठवां चौदह से अठारह सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे लंदन में। लंदन में हम जो जो इम्पोर्टेंट वो देख लेते जो इंडिया में हुए हैं, क्योंकि ये तो इसमें हमारा पहला हुआ था नागपुर में जो उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ, और तीसरा हुआ था अट्ठाईस से तीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी नई दिल्ली में, और, और दसवां हुआ विश्व हिंदी सम्मेलन दिवस दस से बारह सितंबर दो हज़ार पंद्रह भोपाल में। ये तीन इंडिया में हुए हैं। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन दस से चौदह जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को नागपुर में किया गया, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? शिव सागर राम गुलाम ने। शिव सागर राम गुलाम ने। दसवां हिंदी विश्व सम्मेलन दस से बारह सितंबर दो हज़ार पंद्रह को कहाँ हुआ? भोपाल में। इसकी अध्यक्षता किसने की? सुषमा स्वराज ने। पहले की किसने की थी? शिव सागर राम गुलाम ने। और दसवें की किसने की? सुषमा स्वराज ने। ग्यारहवां हिंदी विश्व सम्मेलन दो हज़ार आठ में मॉरिशस में हुआ। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। भारत के भाषा परिवार, भारत में भाषा परिवार बोलने वाले कौन कौन से हैं? भारोपीय, भारोपीय कितने हैं भाषा परिवार? भारत में भाषा परिवार भारोपीय तिहत्तर प्रतिशत, द्रविड़ पच्चीस प्रतिशत, आस्ट्रिक एक पॉइंट तीन प्रतिशत, चीनी और तिब्बती जीरो पॉइंट सात प्रतिशत। भारत में मुख्य रूप से चार भाषा परिवारों की भाषा बोली जाती है। भारोपीय परिवार हिंदी, बंगाली, मराठी, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, असमी, उड़िया, कश्मीरी, उर्दू, मैथिली और संस्कृत। द्रविड़, द्रविड़ के कौन कौन से हैं? कन्नड़, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम, तेलुगु, कोडांगू, तोड़ा और कोटा। आस्ट्रिक परिवार, आस्ट्रिक भाषा परिवार की भाषा बोलने वालों को निषाद कहा जाता है। ये कौन सी है? संथाली, मुंदरी और मुंडा जनजाति द्वारा बोली जाने वाली भाषा। चीनी और तिब्बती, इस परिवार की भाषा बोलने वालों को किरात के नाम से जाना जाता है। आस्ट्रिक को निषाद के नाम से और चीनी को किरात के नाम से जाना जाता है।
चीनी तिब्बती भाषा परिवार को तीन भागों में बांटा जाता है। तिब्बती हिमालय, इसमें दो भाग हैं, भोटिया वर्ग, हिमालय वर्ग। उत्तरी असम, असमी, म्यांमारी। भोटिया वर्ग तिब्बती, लद्दाखी, लाहौली और शेरफा, सिक्किमी और भोटिया। हिमालयी वर्ग में चंपा, लाहौली, किन्नौरी और लेपचा। उत्तरी असम अक्का, डफला, मीरी, आबोर और मिसी। हिंदी भाषा महत्वपूर्ण तथ्य, हिंदी भाषा के जो महत्वपूर्ण तथ्य उसे देख लेते हैं हम। हिंदी की पांच उपभाषाएं तथा अठारह बोलियां हैं। हिंदवी शब्द का सबसे पहले प्रयोग अबू सईद ने किया था। किसने किया था? अबू सईद ने। सर सैयद अहमद खां हिंदी को गंवारू बोली कहते हैं। गंवारू बोली किसने कहा है हिंदी को? सर सैयद अहमद खां ने। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपभ्रंश को पुरानी हिंदी मानते हैं। रामचंद्र शुक्ल साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी मानते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी अपभ्रंश को पुरानी हिंदी नहीं मान नहीं मानते। हिंदी की उपभाषाओं की संख्या कितनी है? पांच। पांचाली कन्नौजी बोली का पर्याय है। पांचाली किसका पर्याय है? कन्नौजी का। बनाफरी बुंदेली की उपबोली है। बनाफरी किसकी उपबोली है? बुंदेली की। उत्तर कोसल की बोली अवधी है। उत्तर कोसल की बोली क्या है? अवधी। दक्षिण कोसल की बोली छत्तीसगढ़ी है। दक्षिण कोसल की बोली क्या है? छत्तीसगढ़ी। ग्रियर्सन ने हरियाणवी को बांगरू कहा है। हरियाणवी को बांगरू किसने कहा है? ग्रियर्सन ने। हरियाणवी को जाटू भी कहा जाता है। खड़ी बोली को राहुल सांकृत्यायन ने कोरवी कहा है। खड़ी बोली को कोरवी किसने कहा? राहुल सांकृत्यायन ने। सुनीति कुमार चटर्जी ने खड़ी बोली को मर्दानी भाषा कहा है। डॉक्टर ग्रियर्सन ने खड़ी बोली को देसी हिंदुस्तानी कहा है। ब्रज भाषा की सबसे पुरानी ज्ञात कृति प्रद्युमन चरित है। जादव भाटी ब्रज भाषा की एक उपबोली है। बुक्सा ब्रज भाषा की एक उपबोली है। कोरवी में द्वित्व व्यंजनों की व्यंजनों का अधिक प्रयोग हुआ है। द्वित्व व्यंजनों का अधिकतम प्रयोग किसमें हुआ है? कोरवी में। हाड़ौती बूंदी और कोटा की बोली है। बूंदी और कोटा की बोली कौन सी है? हाड़ौती। दक्खनी बोली कोरवी के सर्वाधिक निकट है। हिंदी भाषा को हिंदुस्तानी से पृथक देसी भाषा के रूप में सबसे पहले विलियम प्राइस ने स्वीकार किया था। मानकीकरण का सर्वप्रथम उल्लेख एथरिंगटन ने किया है। मानक हिंदी की आधार बोली कौन सी है? कोरवी।
कोई भी बोली या भाषा मानकता प्राप्त करने पर सरल हो जाती है। जिसे हम शुद्ध हिंदी कहते हैं वह मानक भाषा है। भाषा रूप के विभिन्न स्तरों पर एक रूपता लाने के कार्य को मानकीकरण कहते हैं। हिंदी वर्तनी पर पुस्तक लिखने वाले प्रथम रचनाकार कौन है? छतरधारी सिंह। छतरधारी सिंह ने हिंदी वर्तनी पर पुस्तक लिखी थी। उन्नीसवीं सदी के अंतिम चरण में हिंदी वर्तनी पर विचार करने वाला विद्वान कौन था? अंबिका दत्त व्यास। भारतेंदु हरिश्चंद्र तथा राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने अपनी रचनाओं में कारक चिन्हों को अलग करके लिखा। कारक चिन्हों को अलग करके किसने लिखा? राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने। मानक हिंदी में व्यवहारिक आधार पर शब्द पांच प्रकार के होते हैं। पश्चिमी हिंदी का विकास अपभ्रंश के शौरसेनी रूप से हुआ है। ब्रज भाषा का उदय शौरसेनी अपभ्रंश के मध्यवर्ती रूप से हुआ है। आरंभिक ब्रज भाषा के दो रूप मिलते हैं। आरंभिक ब्रज भाषा के कितने रूप हैं? दो। ब्रज भाषा का एक अन्य नाम पिंगल है। ब्रजबुली बांग्ला का एक कृत्रिम रूप है। ब्रजबुली किसका रूप है? बांग्ला का कृत्रिम रूप। ब्रजबुली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ईश्वर चंद्र गुप्त ने। अवधी के उदय का स्रोत क्या है? अर्धमागधी। अवधी का अन्य नाम क्या था? कौशली। अपभ्रंश का भवभूति पुष्पदंत को कहा जाता है। भारतीय आर्य भाषा के विकास के कितने चरण हैं? तीन। गौड़ हो वाक्पति राज की रचना है। हिंदी का प्रथम कवि क्या कौन है? सरहप्पा। हिंदी की प्रथम रचना देवसेन श्रावकाचार्य। हिंदी खड़ी बोली के प्रथम कवि कौन है? अमीर खुसरो। बांग्ला का विकास अपभ्रंश के मागधी रूप से हुआ है। पाहुड़ दोहा के रचनाकार मुनि राम सिंह हैं। प्राकृत की तृतीय अवस्था को अपभ्रंश या अवहट्ट भी कहा जाता है। अपभ्रंश शब्द का सबसे पहले उल्लेख पतंजलि ने किया था। अपभ्रंश का सबसे पहले उल्लेख किसने किया? पतंजलि ने। मध्य भारत आर्य भाषा का अंतिम रूप अपभ्रंश है। भाषा के अर्थ में अपभ्रंश शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग छठी सदी से मिलता है। पहाड़ी हिंदी उपभाषा का विकास खस अपभ्रंश से हुआ है। अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम क्या है? अवहट्ट। चरित काव्य सर्वाधिक जैन साहित्य में रचे गए। चरित काव्य किसमें रचे गए? जैन साहित्य में। प्राकृत भाषा में जैन उपदेश तथा जैन ग्रंथ लिखे गए थे। प्राकृत भाषा को गांव की भाषा या आमजन की भाषा भी कहा जाता है। अपभ्रंश को बिगड़ी हुई भाषा कहा जाता है। भरत मुनि ने अपभ्रंश को अशुद्ध भाषा कहा है। अशुद्ध भाषा किसने कहा है? भरत मुनि ने। भाषा के लिए हिंदी शब्द का लिखित रूप में सर्वप्रथम प्रयोग सफरुद्दीन के जफरनामा में मिलता है। किसमें मिलता है? सफरुद्दीन के जफरनामा में। जगन्नाथ दास रत्नाकर ने खड़ी बोली के समर्थकों को हठी और मूर्ख कहा है। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान व्याकरण से होता है। शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? व्याकरण से। एक भाषा दूसरी भाषा से शब्दावली ग्रहण करती है। सर्वप्रथम भाषा का प्रयोग मौखिक रूप में हुआ है। भारत की प्राचीन भाषा संस्कृत है। मानक हिंदी से तात्पर्य साहित्यिक पुस्तकों की भाषा से है। संस्कृत भाषा का प्राचीन रूप ऋग्वेद में द्रष्टव्य होता है। हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। भाषा में प्रयुक्त होने वाली संस्कृत भाषा को क्या कहते हैं? लौकिक संस्कृत। भारतवर्ष में हिंदी को राजवर्ग की भाषा में रखेंगे। हिंदी फारसी भाषा का शब्द है। हिंदी कौन सी भाषा का शब्द है? फारसी भाषा का। हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार हिंदी किसी एक रूप भाषा का नाम न होकर एक भाषा परंपरा का नाम है। ये किसके शब्द हैं? हजारी प्रसाद द्विवेदी के। पाली भाषा संस्कृत की अपभ्रंश है। संस्कृत की अपभ्रंश कौन सी है? पाली भाषा। पंजाबी भाषा का जन्म पैशाची, पंजाबी भाषा का जन्म किससे हुआ है? पैशाची अपभ्रंश से। पुरानी बंगला ब्रजबुली नाम से जानी जाती है। पुरानी बंगला किस नाम से जानी जाती है? ब्रजबुली। गांधी जी ने राष्ट्रभाषा के कितने लक्षण बताए? पांच। अवेस्ता पुस्तक में हिंदी का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ। सर्वप्रथम प्रयोग किसमें हुआ? अवेस्ता पुस्तक में। मराठी भाषा की लिपि देवनागरी। अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास ब्राह्मी लिपि में हुआ है। उत्तरकालीन अपभ्रंश को अवहट्ट के नाम से भी जाना जाता है। श्रीलंका में पाली को क्या कहा जाता है? मागधी। श्रीलंका में पाली को क्या कहा जाता है? मागधी। हिंदी भारोपीय भाषा परिवार की भाषा है। हिंदी भाषा का खड़ी रूप मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया। भाषा की मूलभूत इकाई क्या है? शब्द। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। बी जी खेर 1955 में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष बने। व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध भाषा प्रांजल भाषा कहलाती है। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस कौन से राज्य का गठन हुआ? आंध्र प्रदेश का। अंग्रेजी भाषा की लिपि कौन सी है? रोमन। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में हिंदी के विकास के लिए निर्देश का वर्णन किया गया। अवहट्ट भाषा से तात्पर्य ग्रामीण अपभ्रंश से है। उर्दू तुर्की भाषा का शब्द है। उर्दू किसका भाषा शब्द है? तुर्की। और हिंदी फारसी का। दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई में। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र देव। हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान कौन थे? जेसुआ कैटलर। जेसुआ कैटलर। संस्कृत निष्ठ भाषा को टकसाली भाषा भी कहा जाता है। कोस किस किशोरीदास वाजपेयी को हिंदी का पाणिनि कहा जाता है। हिंदी का पाणिनि कौन है? किशोरीदास वाजपेयी। गुप्त लिपि का विकसित रूप कुटिल लिपि है। मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, अगर तुम मुझसे वास्तव में कुछ पूछना चाहते हो तो हिंदवी में पूछो। ये कथन किसके थे? अमीर खुसरो के। हिंदी नई चाल में ढली अठारह सौ तिहत्तर ने यह कथन अपनी पुस्तक कालचक्र जर्नल में लिखा है। भाषा विज्ञान की दृष्टि से हिंदी वियोगात्मक भाषा प्रकार की भाषा है। भाषा विज्ञान की दृष्टि से हिंदी कैसी है? वियोगात्मक। भाषा की लघुत्तम रूप वर्ण कौन सी है? ध्वनि। डिंगल भाषा का संबंध किससे? राजस्थानी साहित्य से। संथाली आस्ट्रिक भाषा परिवार की भाषा है। संथाली कौन से परिवार की भाषा? आस्ट्रिक भाषा परिवार की। बोडो चीनी तिब्बती भाषा परिवार की भाषा है। भोटिया चीनी तिब्बती भाषा परिवार की भाषा है। महापुराण में पुष्पदंत ने अपनी भाषा को अवहंस कहा है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने सातवीं से ग्यारहवीं सदी तक की भाषा को अपभ्रंश और उसके बाद के अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा है। शुक्ल जी ने पुरानी हिंदी को प्रकृताभास हिंदी या अपभ्रंश कहा है। नामवर सिंह ने परवर्ती अपभ्रंश को अवहट्ट कहा है। परवर्ती अपभ्रंश को अवहट्ट किसने कहा है? नामवर सिंह ने। गुलेरी जी के अनुसार पुरानी हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? मुंज कवि। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ब्रज भाषा का जो माधुर्य हम सूर सागर में पाते हैं, वही माधुर्य और संस्कृत में हम गीतावली और कृष्ण गीतावली में पाते हैं। ये किसके शब्द हैं? रामचंद्र शुक्ल के। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ही पद्माकर की भाषा बहुत ही चलती, स्वाभाविक और साफ सुथरी है। डॉक्टर हरदेव बाहरी के अनुसार हिंदी की कितनी बोलियां हैं? अठारह। और भोलानाथ तिवारी के अनुसार उन्नीस बोलियां हैं। हिंदी खड़ी बोली के प्रथम कवि कौन है? अमीर खुसरो। हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? सरहपा। ढूंढाड़ी और जाड़साही या जंगली बोला जाता है। ढूंढारी को क्या बोला जाता है? जाड़साही या जंगली। भीली की भीली को सुनीति कुमार चटर्जी ने राजस्थान की बोली माना है। राजस्थान को अपभ्रंश की जेठी बेटी कहा जाता है। ये हमारा भाषा वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। कल हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। Thank you for watching.